हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब ठीक होंगे। आज हम पढ़ेंगे हमारी पाठ्य पुस्तक ज्ञानोदय के जो प्रथम अध्याय है प्रार्थना, उसकी बुक एक्टिविटी करेंगे आज हम। तो यहाँ पर सबसे पहले बुक एक्टिविटी में हम शब्दार्थ से शुरू करते हैं। यहाँ पहला शब्द है तेज। तेज शब्द का अर्थ होगा प्रताप या शौर्य। तो तेज शब्द का अर्थ क्या होगा? प्रताप या शौर्य। दूसरा शब्द है हमारा धवल। धवल शब्द का अर्थ होगा उज्जवल या श्वेत या सफ़ेद। तो धवल शब्द का अर्थ क्या होगा? उज्जवल, श्वेत या सफ़ेद, उसको धवल बोलेंगे। नेक्स्ट जो शब्द है हमारा वो है थल। थल शब्द का अर्थ होगा भूमि या जमीन। उसके बाद शब्द है पथ। पथ शब्द का अर्थ होगा रास्ता या राह। इसके बाद है कीर्ति। कीर्ति शब्द का अर्थ होगा यश या ख्याति। इसके बाद वाला शब्द है अमन। सॉरी, अमन नहीं, अमल। अमल शब्द का अर्थ होगा पवित्र या स्वच्छ। इसके बाद जो नेक्स्ट शब्द है वो है दमक। दमक का अर्थ होता है चमक या चमकीला। इसके बाद वाला शब्द है जग। जग शब्द का अर्थ होगा संसार। जग किसको बोलते हैं? संसार। इंग्लिश में जिसको हम वर्ड बोलते हैं। इसके बाद है हमारे मौखिक प्रश्न, जो हमें बोलकर ही करने हैं, केवल बुक में नहीं करने हैं। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। बच्चे किससे प्रार्थना कर रहे हैं? ये सिर्फ बोलने के लिए ही है। तो बच्चे सूर्य से प्रार्थना कर रहे हैं। इसके बाद वाला प्रश्न है, जग किसके प्रकाश से चमकता है? तो जग सूर्य के प्रकाश से चमकता है।
बच्चों, हमारा नेक्स्ट प्रश्न है, किसका तेज चमक रहा है? तो सूर्यमंडल का जो तेज है वो चमक रहा है। इसके बाद हमारा लास्ट क्वेश्चन है, धवल। धवल का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो धवल का अर्थ हमने ऊपर भी पढ़ा था, इसका अर्थ क्या होगा? उज्जवल या श्वेत या सफ़ेद होगा। फिर है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ये आपके लिखित वाले प्रश्न हैं जो कि आपको नोटबुक में करने हैं। शब्दार्थ और लिखित वाले प्रश्न आपको नोटबुक में करने हैं। तो लिखित वाले प्रश्न आप लोगों को नोटबुक में करने हैं और जो हमारे शब्दार्थ हैं वो भी आपको नोटबुक में राइट करने हैं। इसका पीडीएफ आप लोगों को ऐप पर अवेलेबल हो जाएगा, जो आपके लिखित प्रश्न हैं उनका। तो सबसे पहला जो प्रश्न है हमारा वो है कविता का सारांश अपने शब्दों में लिखिए। तो यहाँ पर हमें कविता का सार लिखना है। तो कविता का सार होगा, सूर्य के प्रकाश से ही चंद्रमा रात्रि में भी चमकता है। बच्चे सूर्य का महिमा मंडन करते हुए कह रहे हैं कि हे सूर्य, तुम्हारा तेज लाल सूर्य मंडल बनकर चमक रहा है। तुम्हारी कीर्ति स्वच्छ चंद्रमा के प्रकाश की भांति फैल रही है और लाखों तारे तुम्हारे श्रृंगार में चमक रहे हैं। तो यहाँ पर क्या किया गया है? सूर्य का, सूर्य की महिमा का बखान किया गया है या वर्णन किया गया है। कविता की किस पंक्ति में कवि ने ईश्वर से स्वयं के लिए कुछ मांगा है, उसने क्या मांगा? तो यहाँ पर हमें वो वाली पंक्ति बतानी है जिसमें कि कवि ईश्वर से अपने लिए कुछ मांग रहा है। तो इसका उत्तर होगा, कविता की निम्न पंक्तियों में कवि ने ईश्वर से स्वयं के लिए कुछ मांगा है। वो पंक्तियां हैं, मेरे भी जीवन के पथ पर कुछ किरणें चमका देना। तो कवि ने ईश्वर से स्वयं के लिए जीवन में प्रकाश अर्थात सत्य का प्रकाश मांगा है। इसके बाद वाला प्रश्न है, यहाँ पर हमें पंक्ति का भावार्थ लिखना है। फैल रही है कीर्ति तुम्हारी बनकर चांदनी धवल।
इसका उत्तर होगा प्रश्नोक्त प्रश्नोक्त पंक्ति का भाव यह है कि चंद्रमा की चांदनी की भांति निर्मल और उज्जवल ईश्वर का यश चारों ओर फैल रहा है या सूर्य का यश चारों ओर फैल रहा है, यही इसका उत्तर होगा। इसके बाद में नेक्स्ट एक्टिविटी की तरफ चलते हैं हम। यहाँ पर है सही का निशान लगाएं। तीसरी एक्टिविटी कौन सी है? सही का निशान लगाएं। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, जग के प्रकाश के स्वामी किसे कहा गया है? तो जग के प्रकाश का स्वामी किसे कहा गया है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, ईश्वर को, चंद्रमा को, तारामंडल को या उपयुक्त सभी को। तो जग के प्रकाश का स्वामी यहाँ पर तारामंडल को कहा गया है, क्योंकि सूर्य भी क्या है? एक तारा है और वो किसका सदस्य है? तारामंडल का ही वो एक सदस्य है। इसलिए यहाँ पर अगर सूर्य होता तो हमारे सूर्य से ही होता, लेकिन यहाँ पर सूर्य नहीं है, इसलिए तारामंडल को जग के प्रकाश का स्वामी कहा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, कविता में ईश्वर का श्रृंगार किसे कहा गया है? चार ऑप्शन है, सूर्य को, तारों को, चंद्रमा को, चांदनी को। तो यहाँ पर तारों को जो है ईश्वर का श्रृंगार कहा गया है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, कवि स्वयं के जीवन को प्रकाशित करने के लिए किससे कह रहा है? प्रश्न क्या है? कवि स्वयं के जीवन को प्रकाशित करने के लिए किससे कह रहा है? यहाँ पर भी हमारे पास चार ऑप्शन है, सूर्य से, चंद्रमा से, ईश्वर से या तारों से। तो यहाँ पर किससे कह रहा है जीवन को प्रकाशित करने के लिए कवि? सूर्य से कह रहा है। तो यहाँ पर सूर्य राइट ऑप्शन होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कविता में ईश्वर की कीर्ति की तुलना किससे की गई है? कविता में ईश्वर की कीर्ति की तुलना किससे की गई है? तो कविता में यहाँ पर चार ऑप्शन दिए गए हैं, चांदनी से, किरण से, सूर्यमंडल से या प्रकाश के स्वामी से। तो ईश्वर की कीर्ति की तुलना यहाँ पर सूर्यमंडल से की गई है।
इसके बाद है पंक्तियाँ पूरी कीजिए, फिल इन द ब्लैंक है। तो यहाँ पर हमें राइट पंक्तियाँ जो आगे हमारी प्रार्थना लिखी हुई है उसमें से देख करके पंक्तियों को पूरा करना है। तो चमक रहे हैं लाखों तारे बन तेरा श्रृंगार अमल। तो यहाँ पर क्या आएगा? चमक रहे हैं लाखों तारे, लाखों तारे यहाँ पर आएगा। इसके बाद है बन तेरा श्रृंगार अमल। नेक्स्ट पंक्ति है मेरे भी जीवन पर, जीवन पथ पर कुछ किरणें दमका देना। तो यहाँ पर है पथ पर और कुछ किरणें, तो मेरे भी जीवन पथ पर कुछ किरणें दमका देना। फैल रही है कीर्ति तुम्हारी बनकर चांदनी धवल। तो यहाँ पर कीर्ति तुम्हारी आएगा और बनकर आएगा। अब हम पूरा एक साथ पढ़ते हैं। चमक रहे हैं लाखों तारे बन तेरा श्रृंगार अमल, मेरे भी जीवन पथ पर कुछ किरणें दमका देना। फैल रही है कीर्ति तुम्हारी बनकर चांदनी धवल। इसके बाद है वर्ण विच्छेद करें। तो यहाँ पर शब्दों का वर्ण विच्छेद करना है। पहला शब्द है सूर्य, तो यहाँ पर आएगा स धन उ धन र धन आधा र आएगा। जो व्यंजन होता है वो हमेशा आधा आता है, उसको पूरा स्वर करता है। तो यहाँ पर आधा स आएगा। फिर इसके बाद प्लस धन उ धन र धन य धन अ। इसके बाद कीर्ति शब्द है, कीर्ति धन में आधा, कीर्ति शब्द में आएगा आधा क धन ई धन आधा र धन आधा त फिर धन ई, कीर्ति पूरा मिला के होगा। फिर श्रृंगार, श शलजम वाला आएगा श धन री धन न धन ग धन आ धन र, श्रृंगार। प्रार्थना है प धन र धन आ धन र धन थ धन अ धन न धन आ, प्रार्थना। इसके बाद वर्ण संयोजन करना है। तो यहाँ पर पहले वाले का वर्ण संयोजन होगा चांदनी, दूसरे का होगा प्रकाश, तीसरे का होगा स्वामी। इसके बाद सातवीं सातवीं एक्टिविटी है हमारी शब्दों को सही क्रम में लिखकर उचित वाक्य लिखें। तो बच्चों, यहाँ पर हमें जो वाक्य उल्टा सीधा लिखा हुआ है, इसको क्या करना है, सही क्रम में जमा कर लिखना है ताकि वो वाक्य हमारे क्या है, वो समझ में आ जाए। तो पहला वाक्य है, सुबह उठना हमें चाहिए प्रतिदिन। तो इसको अगर हम व्यवस्थित रूप में लिखेंगे तो क्या बनेगा, हमें प्रतिदिन सुबह उठना चाहिए। इसके बाद दूसरा प्रश्न है, दूसरा जो वाक्य है वो है, तारे में आसमान रहे चमक। तो आसमान में तारे चमक रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चूचू बैठी चिड़िया पेड़ पर करती है। तो पेड़ पर बैठी चिड़िया चूचू करती है। नेक्स्ट जो है हमारा वो है, प्रकाश अपना चारों ओर सूरज फैला रहा है। तो यहाँ पर होगा, सूरज अपना प्रकाश चारों ओर फैला रहा है। इसके बाद है सीख कर वाले प्रश्न है ये ये योग्यता विस्तार के लिए होते हैं, तो ये हमें करने नहीं हैं, पर ये नोटबुक में या बुक में नहीं करने हैं। इसका होगा, इनका भी उत्तर दीजिए। आप कौन से ग्रह पर रहते हैं? तो हम पृथ्वी ग्रह पर रहते हैं। उसके बाद है, तारों के समूह को क्या कहते हैं? तारामंडल। कौन सा तारा सबसे चमकीला होता है? तो ध्रुव तारा सबसे चमकीला होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या हम तारों पर पहुंच सकते हैं? तो हम तारों पर नहीं पहुंच सकते। फिर है, पुराने समय में जब बिजली नहीं थी तो लोग अपने काम कैसे करते थे? अपनी दादी या नानी से पूछकर बताना है। तो लालटेन या लैंप चलाकर लोग अपना कार्य करते थे। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन, सूरज के दो मुख्य लाभ लिखिए। तो ये आपको ही करने हैं। सूरज से ही हमें प्रकाश मिलता है, सूरज की रोशनी से हमें विटामिन डी मिलता है। तो प्यारे बच्चों, आज का हमारा वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। क्वेश्चन आंसर का पीडीएफ आप लोगों को ऐप पर अवेलेबल हो जाएगा। एक बार फिर रिपीट कर रही हूँ इस चीज़ को कि जो क्वेश्चन आंसर जिसका पीडीएफ अब आएगा उसको आप लोगों को क्वेश्चन आंसर और शब्दार्थ, तो जो शब्द मैं दूंगी वो ही शब्दार्थ आप लोगों को नोटबुक में करने हैं, तो उसका पीडीएफ आप लोगों को अलग से अवेलेबल हो जाएगा। यहाँ पर केवल बुक एक्टिविटी ही करवाई है मैंने। तो ये चैप्टर यहीं पर फिनिश होता है। Bye student.